गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, और आज हम लोग क्या देखेंगे, जून महीने का जो हम लोग Current Affairs देखे थे वह एक से पचहत्तर तक देख चुके थे। आज उसी कड़ी में हम लोग का पार्ट टू आएगा, तो इसमें देखते हैं क्या क्या देखना है। वही देखेंगे जो जून में अब तक कौन कौन से महत्वपूर्ण घटनाएं बीत चुके हैं। तो शुरू करते हैं। भारतीय उद्योग परिसंघ, भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष का पदभार किसने संभाला है? तो नाम इनका क्या है याद कीजिए, भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष उदय कोटक। क्लियर है। तटरक्षक बलों या तटरक्षक बलों यानी यह कोस्ट गार्ड जो भारत की जो समुद्री सीमा है उसका ये लोग रखवाली करते हैं। हम लोग जानते हैं कि बारह समुद्री नॉटिकल मील तक क्या होता है, इंडिया का टेरिटरी है। चौबीस नॉटिकल मील तक वह क्या है, वहाँ पर भारत सरकार का जो प्रादेशिक एरिया है, यानी वहाँ पर बहुत कुछ कर सकते हैं। और जो दो सौ नॉटिकल मील का एरिया होता है वह क्या होता है, वहाँ पर भारत सरकार का एक केवल टैक्स वसूल सकती है और कुछ खास अधिकार नहीं होता है। लेकिन दो सौ नॉटिकल मील के बाद का जो इलाका होता है वह खुला समुद्र यानी कि समुद्री जो अंतर्राष्ट्रीय सी कहा जाता है उसको। तो जो कोस्ट गार्ड होता है इसकी सीमा कहाँ तक, तो वही जो खुला समुद्र के अंदर का इलाका किसका अधीन आएगा, तो कोस्ट गार्ड के अधीन आता है। और मुख्यतः यह, मुख्यतः इनका काम क्या है, जो थल पर जो पुलिस का काम होता है वही तट पर कोस्ट गार्ड का काम होता है। तो यहाँ क्वेश्चन क्या है, तटरक्षक बलों के गतिरोध से चर्चा में रहे सेनकाकू द्वीप समूह को लेकर किन देशों के मध्य विवाद है और कहाँ पर स्थित है। देखिए, अगर कहीं भी दुनिया में विवाद हो इस समय तो विवाद, विवाद में एक फैक्टर कौन रहेगा, तो चीन तो रहेगा ही, चाहे वह साउथ चाइना सी के देशों के साथ विवाद हो, भारत के साथ विवाद हो, या अमेरिका के साथ विवाद हो, या कहीं किसी भी देश के साथ है। तो सेनकाकू आइलैंड कहाँ है, South China Sea. South China Sea मतलब चीन के दक्षिण में जो समुद्र है उसको साउथ चाइना सी कहा जाता है। यह दुनिया का सबसे बड़ा सी है, सागर है, और इसमें बहुत सारे देश हैं। चलिए इसके मैप पर हम लोग आज चलते हैं। तो हम लोग साउथ चाइना सी के मैप पर आ गए हैं। साउथ चाइना सी कौन सा इलाका है, तो देखिए यह पूरा यह साउथ चाइना सी है, यहाँ पर यह ईस्ट चाइना सी है, इधर फिलीपींस सी है, यह पूरा इंडियन इंडोनेशिया है, यह विषुवत रेखा है, और यह फिलीपींस एक देश है। तो जो सेनकाकू आइलैंड है वह कहाँ है, तो साउथ चाइना सी का ही भाग है, लेकिन विवाद किससे हो रहा है, तो जापान के साथ, यानी कि जापान यह है, तो यहीं पर कुछ यह होगा। और आगे बढ़ते हैं तो इसको बड़ा करके देखते हैं कि सेनकाकू आइलैंड आखिरकार में है किधर। तो आ गया, तो सेनकाकू आइलैंड किधर मिलेगा आपको, तो सेनकाकू आइलैंड और साउथ चाइना सी है तो इससे जो बाउंड्री वाले देश कौन कौन सा है तो देख लीजिए यहाँ पर, यह ताइवान है। ताइवान और चाइना के लेकर भी आपस में विवाद है। यहाँ पर हांगकांग है, यह फिलीपींस हो गया, यह इंडोनेशिया का बोर्नियो आइलैंड है, यह जावा आइलैंड है, नीचे सुमात्रा होगा, यह गल्फ ऑफ सॉरी यह क्या है तो इसका नाम है मलक्का स्ट्रीट, और यह जावा सी है नीचे, यहाँ पर जावा सी है और तिमोर सी, और ये अराफुरा सी कहाँ मिलेगा आपको, तो यह नीचे ऑस्ट्रेलिया है। तो ऑस्ट्रेलिया के उत्तर और पपुआ न्यू गिनी के साउथ में क्या है तो अराफुरा सी है। क्लियर। और भारत आपका यहीं पर भारत है, तो भारत कहाँ है, अंडमान सी है। क्लियर है। अब बढ़ते हैं आगे। और जापान कहाँ है तो यहाँ देख लीजिए, यह जापान है और यह ऊपर उत्तर कोरिया, नीचे साउथ कोरिया, बीच में सी ऑफ जापान है। क्लियर है। और बीच में येलो सी क्यों है, क्योंकि इसका नाम इसलिए येलो सी पड़ा क्योंकि इसमें पीली नदी अपना जल गिराती है। तो हम लोग आशा करते हैं कि हम लोग साउथ चाइना सी के बारे में कुछ जान गए और उसके आसपास के देश के बारे में भी कुछ जान गए, क्योंकि चीन आजकल बहुत चर्चा में है। और जो साउथ चाइना का सी है, सॉरी जो हिंद चीन के देश है या आसियान वाले, वही मुख्य रूप से यही सब देश हैं। कितने हैं, दस। कौन कौन, एक बर्मा, लाओस एकमात्र लैंड लॉक कंट्री, दूसरा वियतनाम, वियतनाम ये हो गया बाहर वाला, ये बीच वाला ये कंट्री कंबोडिया, ये थाईलैंड, थाईलैंड यहाँ तक है, और यहाँ से लेकर और ये पूरा किसका है तो यह मलेशिया है। छोटा सा यहाँ पर अंदर कुछ इनक्लेव है, वो किसका हो गया तो ब्रुनेई का। यहाँ पर एक छोटा सा टापू है, उसका नाम है सिंगापुर। एक ये फिलीपींस हो गया, और नीचे पूरा का पूरा जो ये द्वीप समूह है सब इंडोनेशिया का है। क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। हाँ, तो सिनकाकू आइलैंड के बीच में किसके किसके मध्य विवाद है तो सिनकाकू आइलैंड के बीच चीन और जापान के मध्य विवाद है। और सिनकाकू आइलैंड कहाँ हुआ तो यह पूर्व चाइना सी यानी ईस्ट चाइना सी में है। सॉरी, हमने साउथ चाइना सी बोला था। आगे बढ़ते हैं। सरकार के द्वारा भारत में निवेश को आकर्षित करने हेतु बाजार बनाए गए एम्पावर्ड ग्रुप ऑफ सेक्रेटरी की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाएगी? सरकार क्या करती है, हाल में जो कोई विशेष कार्य होता है उसके लिए एक ग्रुप बना देती है, एक समिति का गठन कर देती है, एक आयोग बना देती है। इसी क्रम में सरकार ने क्या किया है तो सरकार ने निवेश यानी एफडीआई को आकर्षित करने के लिए एम्पावर्ड ग्रुप ऑफ सेक्रेटरी की अध्यक्षता में एक कमेटी बनाया है। तो उसके अध्यक्ष कौन होंगे तो नाम है इनका कैबिनेट सचिव। क्या नाम है इनका? कैबिनेट सचिव की अध्यक्षता में। और कैबिनेट सचिव कौन है कमेंट कीजिएगा।
आगे बढ़ते हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति के द्वारा जी सेवन का विस्तार कर किन देशों को शामिल करने का प्रस्ताव रखा गया है? तो उन्होंने जी सेवन को बोला है कि अब जी इलेवन कर दिया जाए, यानी कि पहले जी सेवन में कौन कौन है? तो अमेरिका, कनाडा, कनाडा तो बाद में पहले तो जी सिक्स ही था, लेकिन जब कनाडा उन्नीस सौ छिहत्तर में आ गया तो जी सेवन हो गया था। तो जी सिक्स कौन कौन हो गए? तो अमेरिका, इंग्लैंड यानी यूके, फ्रांस और जर्मनी, इटली, जापान और सातवां देश कनाडा। उन्नीस सौ अंठानवे में रसिया भी इसमें शामिल हुआ था, लेकिन 2014 में रसिया इसे बाहर हो गया। और अब बात हो रही है कि इसको जी इलेवन कर दिया जाए और चार कौन देश नए आएंगे? तो यहाँ देखिए भारत, रूस, ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण कोरिया को शामिल करने की बात की जा रही है। उपयोगकर्ताओं की जानकारी लीक होने से चर्चा में रहे भीम ऐप को कब लॉन्च किया गया था? भीम ऐप जिसमें आजकल सब लोग सबसे अधिक अगर कोई पैसे में लेन देन में अगर किसी का इस्तेमाल किया जाता है तो यह भीम ऐप है। तो इसे किन संस्था के द्वारा निर्मित किया गया है? तो यह 2016 में इसको लॉन्च किया गया था और इसको निर्मित करने वाली संस्था है national payments corporation of India यानी एनपीसीआई। एलियन ग्रहों की खोज में रहे 500 मीटर अपर्चर स्फेरिकल टेलीस्कोप यानी फास्ट किस देश के द्वारा विकसित किया गया है? यह चीन के द्वारा। और कहाँ लगाया गया है? तो यह जो तिब्बत ऑटोनोमस रीजन है उस में ही भारत से सर माने भारतीय बाउंड्री, भारतीय जो सीमा है उसी के आसपास में इसको लगाया गया है। बयासी नंबर, गूगल स्टोर द्वारा अनलिस्टेड करने से चर्चा में रहे एक रिमूव ही चाइना ऐप है का निर्माण किस कंपनी के द्वारा किया गया था? तो यह एक जयपुर की कंपनी थी और इनका ऐप क्या था? वन टच, सॉरी इस कंपनी का नाम है one touch app labs, one touch app labs. और तिरासी नंबर में क्या है क्वेश्चन? देश में सभी अर्बन लोकल बॉडीज और स्मार्ट शहर के नए स्नातकों के लिए किस इंटर्नशिप प्रोग्राम की शुरुआत की गई है? तो क्या नाम इसका? ट्यूलिप। ट्यूलिप इसमें क्या होगा? The urban learning internship programme TULIP. मतलब क्या होगा इसमें कि इसमें देश के सभी अर्बन लोकल बॉडीज और स्मार्ट शहरों में जो नए नए स्नातक इंजीनियरिंग किए हैं या कोई ग्रेजुएट हुआ है तो उनको कुछ मौका मिलेगा ताकि वो अर्बन के बारे में जो उनका प्रैक्टिकल कर सके, समान और उसमें यही समझिए कि वो जान सके और उससे उनमें स्किल बढ़ेगा ताकि वो आगे चलकर वो नौकरी करेंगे या कोई कार्य करेंगे तो आसानी से करेंगे, उसमें सफलता को प्राप्त करेंगे। विश्व पर्यावरण दिवस 2020 के अवसर पर भारतीय पर्यावरण और वन मंत्रालय द्वारा इस वर्ष की थीम किस विषय को रखा गया? तो नगर वन। क्यों? क्योंकि इससे पहले पूना में पूना के सरकार ने क्या किया तो नगर को ही वन में कन्वर्ट कर दिया था। इसी अवसर पर अब पूरे देश में चला है कि 200 शहरों को में हम लोग नगर वन को विकसित करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा ब्रिटेन की अगुवाई में होने वाली वर्चुअल वैश्विक टीका सम्मेलन में हिस्सा लेने से चर्चा में रहे। क्या नाम है? गावी। यह गावी क्या है? तो यह संयुक्त राष्ट्र समर्थित अंतर्राष्ट्रीय वैक्सीन अलायंस है।
और छियासी नंबर, हाल ही में लगभग बीस हजार टन डीजल ईंधन बहने के कारण साइबेरिया में आपातकाल लगा दिया गया। अब चर्चा में है कि साइबेरिया है कहाँ, तो यह रूस में है। और रूस में किधर, तो रूस का एशियाई भाग है वह जो आर्कटिक सर्किल के पास है वही साइबेरिया है। हुआ क्या था कि जो परमाफ्रॉस्ट है, यानी कि ऐसा बर्फ का इलाका जो साल दो साल दस साल या होता है कि बहुत सारे परमाफ्रॉस्ट सैकड़ों वर्षों से बर्फ के ही रूप में अस्थायी जमे रहते हैं, लेकिन हुआ यह कि एक परमाफ्रॉस्ट वहाँ का कुछ गल गया, जिस कारण जो टैंक था वो ढह जाने के कारण उसे डीजल का रिसाव हो गया। कोयला खनन के खिलाफ पीआईएल से चर्चा में रहे पूर्व के अमेजन वर्षा वन के नाम से किस वन क्षेत्र को जाना जाता है? पूर्व का अमेजन वन, तो यह इंडिया से संबंधित होना चाहिए। और अमेजन कहाँ है? तो ब्राजील में है। यह किस राज्य में है? तो इसमें पीआईएल दायर, दायर किया गया है, क्यों? देहिंग पटकाई जंगल में। और यह कहाँ है? तो यह असम में। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कोयला खनन किया जा रहा है, इसलिए पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन कोई डाल दिया होगा पर्यावरण के नाम पर। अठासी नंबर क्वेश्चन, लगातार भूकंप से चर्चा में रहे एनआरसी भूकंप के लिहाज से किस जोन में अवस्थित है? तो जोन फोर में है एनआरसी, यानी हाई रिस्क में एनआरसी दिल्ली आती है। हाल ही में किसकी अध्यक्षता में भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड यानी सेबी ने जिस डेरिवेटिव्स सलाहकार समिति का पुनर्गठन किया है वो उसका नाम क्या है इस अध्यक्षता का, मतलब कि अध्यक्ष का नाम, तो नाम इनका अशोक दलवाई ने। अशोक दलवाई का संबंध किससे आ जाएगा? तो जींस डेरिवेटिव सलाहकार समिति, जींस डेरिवेटिव सलाह, सलाहकार समिति का अध्यक्ष कौन? तो अशोक दलवाई। और इसका संबंध किससे है? तो सेबी से है। नब्बे नंबर, 2021 के अंत में भारत को आपूर्ति किए जाने के आश्वासन से चर्चा में रहे एस चार सौ क्या है एवं भारत द्वारा किस देश से इसकी खरीद हेतु समझौता किया गया है, इस पर भी अभी विवाद ही है। वायु रक्षा मिस-, मिसाइल प्रणाली है, वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली जो रूस भारत को देगा। इक्यानवे नंबर, देश में गोद लेने की समय सीमा बढ़ाने से चर्चा में रहे किस नियामक संस्थान के द्वारा भारत में बच्चों को गोद लेने की का विनियमन किया जाता है? तो जो कारा, यहाँ देखिए कारा, ये क्या करता है, जो भारत से बच्चे विदेशों में लोग ले जाते हैं, माने यहाँ से पुत्र को या पुत्रियों को दत्तक, यानी कि दत्तक पुत्र जिनका बच्चा नहीं हो रहा है तो किसी और से बच्चा ले लेंगे, तो वही वाली बात है, यानी कि बच्चा गोद ले लिया जाता है। तो इसका विनियमन कौन करता है? तो कारा, मतलब क्या है, केंद्रीय दत्तक संसाधन प्राधिकरण। बानवे नंबर, धर्मेंद्र प्रधान द्वारा वैश्विक ऊर्जा स्थिरता के संदर्भ में बैठक करने से चर्चा में रहे ओपेक का गठन कब हुआ था? ओपेक का गठन 1960 में। इसका मुख्यालय क्या है, कहाँ है? तो वियना ऑस्ट्रिया में। और ये ओपेक क्या है? तो तेल के उत्पादक देश हैं जैसे कि Saudi Arabia, Iran, Iraq, Kuwait, Qatar तो छोड़ ही चुका है इस बार, वेनेजुएला, तो इन सब देशों ने जो पेट्रोलियम, मुख्य पेट्रोलियम उत्पादक जो कंट्री है, इन लोगों ने मिलकर एक संगठन बनाया था।
पहले तो इसका मुख्यालय बगदाद में था, लेकिन अभी वियना में है। भारतीय नेवी द्वारा छह अनुसूचियों को अपनाए जाने से चर्चा में रहे मारपोल रेगुलेशन क्या है? तो मारपोल क्या है? समुद्री जहाजों से प्रदूषण की रोकथाम हेतु अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन है कौन? मारपोल। अपनी वर्षगांठ को लेकर चर्चा में रहे तियानमेन चौक की घटना इतिहास में किस लिए प्रसिद्ध है? तो यह घटना है चार जून उन्नीस सौ नवासी को, जब लोकतंत्र प्रेस की स्वतंत्रता की मांग कर रहे प्रदर्शनकारी जो शांति के साथ विरोध प्रदर्शन कर रहे थे, रैली निकाले होंगे, तभी चीन की सेना ने उन पर टैंक चलवा दिया दिया था। कहा जाता है कि इसमें लगभग दस हजार से अधिक छात्र मारे गए थे। हाल ही में किस वैश्विक कंपनी के सीईओ ने नस्लवाद के खिलाफ लड़ाई में से तीन दशमलव सात करोड़ डॉलर का योगदान देने की घोषणा की है? तो देने वाले कौन है? गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई। और ये नस्लवाद आजकल बहुत चर्चा में है, क्यों? क्योंकि एक फ्लॉयड नाम का अश्वेत व्यक्ति था जिसको पुलिस ने जब पकड़ा तो कुछ विवाद के कारण पुलिस ने उनको बहुत पिक्चर वायरल हो गया था कि वो नीचे सोए हुए है और पुलिस सॉरी पुलिस उसके पीठ पर पैर रखे हुए है, जिस कारण उसकी मौत हो गई। छियानवे नंबर। हाल ही में भारत सरकार के द्वारा मातृत्व की आयु एम एम आर और पोषण स्तर बेहतर करने से जुड़े मुद्दों हेतु किसकी अध्यक्षता में कार्य दल का गठन किया गया है? तो सुश्री जया जेटली। मतलब क्या होगा इसमें? मातृत्व की आयु यानी कि जो बच्चा पैदा करने की जो सरकार की आयु हो रही है, उस सरकार की जो कहते हैं जैसे कि लड़कों की शादी इक्कीस वर्ष में, लड़कियों की शादी अठारह वर्ष में। लेकिन अब बात चल रहा है कि अब लड़का लड़की दोनों की शादी इक्कीस वर्ष में किया जाए, यानी अब मातृत्व की आयु तो इसके प्लस ही हो जाएगी। एम एम आर यानी मोटर मोटरनल एम एम आर का मतलब क्या होता है कि जब कोई महिलाएं बच्चे को जन्म देती हैं तो उस कारण यानी प्रसव के दौरान जब महिलाओं की मौत हो जाती है तो वही एम एम आर होता है। और पोषण स्तर यानी भारत में क्या है कि पचास परसेंट से अधिक महिलाएं कहा जाता है कि वो एनीमिया की शिकार हैं। तो इन सब जुड़े मुद्दे हेतु किसकी अध्यक्षता में कार्यदल का गठन किया गया था? नाम इनका सुश्री जया जेटली। क्योंकि जो कम उम्र में और कोई और महिलाएं माँ बनती है तो क्या होता है, उनके स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है। बाघों की मृत्यु के आंकड़ों को लेकर चर्चा में रही राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण का गठन किस अधिनियम के तहत किया गया था? तो वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में संशोधन द्वारा दो हज़ार छह में किया गया था। डाटा सुरक्षा और नागरिकों की गोपनीयता से संबंधित मुद्दों पर बैठक के कारण चर्चा में रहे आरोग्य सेतु का विकास किस संस्था के द्वारा किया गया था? तो इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, इतना ही याद कीजिए। और आरोग्य सेतु क्या है? तो यह जो ऐप है, अगर आप इसको इंस्टॉल कर लोगे और आप दूसरा व्यक्ति जो भी अगर आसपास में है वो भी इंस्टॉल किए हुए है, अगर उसको कोरोना हो जाता है तो आपको मैसेज आ जाएगा कि वह कोरोना पॉजिटिव है।
आरोग्य सेतु ऐप के निजता और गोपनीयता से संबंधित मुद्दों पर गठित संसदीय समिति के अध्यक्ष कौन है? नाम है इनका शशि थरूर। और चमगादड़ों में निपा हुआ सार्स टू वायरस के प्रसार की संभावना की जांच को लेकर चर्चा में रहे उच्च सुरक्षा पशु रोग प्रयोगशाला। उच्च सुरक्षा पशु रोग प्रयोगशाला कहाँ है? तो यह भारत के भोपाल यानी मध्य प्रदेश में है। 101 नंबर क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य के द्वारा बारिश और बाढ़ के पूर्वानुमान हेतु मेघा संदेशा और वरुण मित्रा ऐप लॉन्च किया गया है? राज्य का नाम है कर्नाटक। 102 नंबर क्वेश्चन क्या है? कोविड 19 के संभावित स्रोत की आशंका से चीन सरकार ने हाल ही में किस जंतु को प्रथम श्रेणी में संरक्षित जानवरों की सूची में शामिल कर दिया है? नाम है पेंगोलिन। या पेंगोलिन एक चिट्टीखोर जानवर होता है। इसका मतलब क्या हुआ कि अब चीन के लोग पेंगोलिन को नहीं खा सकेंगे। 103 नंबर क्वेश्चन क्या है? हाल ही में किस देश ने जॉर्ज फ्लॉयड की जघन्य हत्या और अमेरिका में नस्लवाद के प्रत्युत्तर में ब्लैक फ्राइडे कार्यक्रम को शुरू किया था? यही वो कौन नाम था इसका? जॉर्ज फ्लॉयड, जो पुलिस को पकड़ने के दौरान इसकी मृत्यु हो गई थी। तो कौन ब्लैक फ्राइडे किस देश में मनाया जा रहा है? तो यह दक्षिण अफ्रीका में। 104 नंबर क्वेश्चन, हाल ही में आठ देशों के द्वारा चीन पर नजर रखने हेतु किस अलायंस का गठन किया गया है और इसमें कौन कौन से देश शामिल हैं? Inter parallel inter parliamentary alliance on China, नाम ही है चाइना पर, ये लोग नियंत्रण रखेंगे, आईपीएसी। और इसमें आठ देश कौन है? America, Germany, Britain, Japan, Australia, Canada, Sweden, Norway और यूरोप की संसद, यानी कि इसमें भारत नहीं है। 105 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? भारत समेत अन्य एशियाई देशों में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के हनन पर टिप्पणी से चर्चा में रहे संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार प्रमुख कौन है? तो मिशेल बैचलेट। और 106 नंबर क्वेश्चन क्या है? हाल ही में रिजर्व बैंक ने छोटे शहरों और पूर्वोत्तर राज्यों में डिजिटल भुगतान को बढ़ावा देने हेतु 500 करोड़ रुपए के किस कोष की स्थापना की है? तो नाम है भुगतान संरचना विकास कोष, यानी PIDF है। PIDF मुख्य क्षेत्र इसका ध्येय क्या होगा कि पूर्वोत्तर राज्यों और छोटे शहरों में डिजिटल भुगतान को विस्तार करना। 107 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। हाल ही में एशियाई फुटबॉल परिसंघ ने उन्नीस सौ उनासी के बाद पहली बार किस वर्ष हेतु महिलाएं महिला एशिया कप की मेजबानी के अधिकार भारत को दिए हैं? यानी कि उन्नीस सौ उनासी के बाद पहली बार भारत में महिला एशिया कप होगा, तो यह 2022 में होगा। 108 नंबर क्वेश्चन क्या है? प्रतिवर्ष विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो 5 जून को। इस वर्ष इस दिवस पर भारत में कितने शहरों में वन विकसित करने की घोषणा की गई है? तो 200 शहरी वन होंगे।
109 नंबर, विश्व पर्यावरण दिवस 2020 की थीम क्या है? तो जय एवं इस वर्ष का मेजबान राष्ट्र कौन था? तो मेजबान राष्ट्र कोलंबिया है। और विश्व पर्यावरण की थीम है जैव विविधता। हाल ही में किस भारतीय को United Nations Association of Development and Peace के लिए goodwill ambassador to the poor नियुक्त किया गया है? यानी कि यह गरीबों के मसीहा होंगे। तो नाम है एम नेत्रा, जो चेन्नई यानी मद्रास से संबंधित हैं। हाल ही में किस उद्यमी, यहाँ देखिए, किस उद्यमी नाम इनका EY world entrepreneur of the year 2020 का पुरस्कार प्रदान किया गया है। यानी कि एक जो स्टार्टअप होगा उसका वो क्या इनाम मिला है? EY world entrepreneur of the year 2020। तो नाम है बायोकॉन के अध्यक्ष, क्या नाम है? बायोकॉन के अध्यक्ष किरण मजुमदार शॉ को प्राप्त हुआ है। ब्रिटिश लेबर पार्टी के सांसद तमनजीत सिंह द्वारा तत्कालीन ब्रिटेन सरकार की भूमिका की जांच से चर्चा में ऑपरेशन ब्लू स्टार क्या है, क्या था? तो यह उन्नीस सौ चौरासी में स्वर्ण मंदिर को खालिस्तान आतंकवादियों से मुक्त कराने हेतु भारतीय सेना का अभियान है। कहा जाता है कि इसमें जो इंग्लैंड है उसके भी कुछ अफसर आए हुए थे। केंद्रीय विद्युत और नवीन एवं नवीकरणीय राज्य मंत्री द्वारा ऊर्जा समेत टिकाऊ और लचीली ऊर्जा प्रणाली हेतु किस अभियान की शुरुआत की गई है? तो नाम है has I commit, has I commit. 114 number question, energy efficiency services limited एवं अमेरिकी संस्था ने कार्यस्थलों को स्वास्थ्य और हरियाली युक्त बनाने हेतु किस पहल की शुरुआत की है? नाम है healthy and energy efficiency buildings, यानी energy efficiency services limited India का और यूएसएड संस्था यानी कि अमेरिकी संस्था होगी एक। 115 नंबर, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ एक दूसरे के सैनिकों व अन्य सुविधाओं के इस्तेमाल हेतु म्यूचुअल लॉजिस्टिक सपोर्ट पर हस्ताक्षर किया है? यानी कि जरूरत पड़ने पर भारतीय सेना ऑस्ट्रेलिया की जो बेस हो गया सैनिक का उसका इस्तेमाल करेगा, और अगर ऑस्ट्रेलिया की आवश्यकता हो जाए तो वो भारतीय बेस का इस्तेमाल करेगा। ऑस्ट्रेलिया द्वारा भारत को समर्थन देने से चर्चा में रहे परमाणु आपूर्तिकर्ता समूह की स्थापना कब हुई? तो उन्नीस सौ चौहत्तर में। एवं इसका उद्देश्य क्या है? तो परमाणु तकनीक, सामग्री, उपकरणों के निर्यात और उसका नियंत्रण करना। 117 नंबर क्वेश्चन क्या है? भारतीय वैज्ञानिकों के द्वारा किस उत्प्रेरक के सहयोग से पानी से हाइड्रोजन निकालने वाली अल्प लागत एवं कुशल तकनीक को खोजा गया है? नाम है मोलीब्ले, मोलीब्ले, मोलीबडेनम डाइऑक्साइड। क्या नाम है? Molybdenum dioxide.
अध्यापकों और छात्रों को साइबर बुलिंग से जागरूकता हेतु safe online learning in the times of COVID nineteen booklet को किन संस्थानों ने तैयार किया है? तो करने वाले हैं एनसीईआरटी और यूनेस्को ने। क्यों आवश्यकता है? क्योंकि अभी वर्तमान समय में जब सब कुछ लॉकडाउन है तो अभी बहुत सारे प्राइवेट स्कूल सब बेचैन हो गए हैं और जो बच्चों को क्या कर रहे हैं तो ऑनलाइन लर्निंग पर जोर दिया जा रहा है। लेकिन जो ऑनलाइन लर्निंग है इसमें बहुत तरह की शिकायतें आ रही हैं, जैसे कि इसमें यौन शोषण, बहुत तरह की जो मानसिक शारीरिक बहुत कुछ कहा जा सकता है, इसके बारे में कोई घटनाएं सामने आई हैं। I D Y बीस बीस, I D Y twenty twenty में लोगों की जागरूकता और सहभागिता हेतु किस वीडियो ब्लॉगिंग कॉन्टेस्ट को प्रारंभ किया गया है? तो नाम है my life my yoga. I D Y मतलब क्या होता है? इंटरनेशनल डे ऑफ योगा, यही होना चाहिए। 120 प्रतिवर्ष किस तिथि को खाद्य सुरक्षा दिवस मनाया जाता है एवं इस वर्ष 2020 को की जो थीम है वह क्या है? तो प्रतिवर्ष विश्व खाद्य सॉरी प्रतिवर्ष खाद्य सुरक्षा दिवस 7 जून को मनाया जाता है और इस वर्ष यानी 2020 की थीम है food safety everyone's business and जो और 2019 में भी यही थीम था सेम। एक सौ इक्कीस नंबर क्वेश्चन, राज्यों के दूसरे फूड सेफ्टी इंडेक्स में किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश को क्रमशः प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो राज्यों में गुजरात, यूटी में चंडीगढ़, छोटे राज्यों में गोवा को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है और संस्था तो फसाई यानी F S S A I. Clear है? आगे बढ़ते हैं। 122 नंबर, चक्रवात क्रिस्टाबोल का संबंध किस नगर से है? याद कीजिए जिस तरह से भारत में भी निसर्ग आया था जो अरब सागर में उठा था, अम्फान जो बंगाल की खाड़ी से संबंध रखता था, इसी तरह क्रिस्टाबोल का संबंध तो मैक्सिको की खाड़ी से है और यह मैक्सिको और अमेरिका को प्रभावित करेगा यानी किया होगा। 123 नंबर, फोर्ब्स इंडिया ने किस भारतीय को लियोनार्डो दा विंची का खिताब दिया है? नाम इनका वाजिद खान। क्यों? क्योंकि ये कबाड़ से बेजोड़ कलाकृतियां बनाने के लिए में निपुण हैं। 124 नंबर क्वेश्चन, सीबी इनसाइट द्वारा सीबी इनसाइट द्वारा जारी दुनिया की सबसे मूल्यवान 10 स्टार्टअप्स में दुनिया का सबसे टॉप कौन है? तो नाम है इसका बाइटन बाइट डांस। बाइट डांस कहाँ का है स्टार्टअप? तो चीन का। और भारत का सबसे बड़ा स्टार्टअप कौन है? सबसे अधिक मूल्यवान तो पेटीएम इंडिया। 125 नंबर पर आते हैं। कैंपोगोड़ा को सॉरी कैंपे गोरा की होगा यहाँ पर, कैंपे गोरा की प्रतिमा बेंगलुरु में बनाया गया है। वो कौन थे एवं इतिहास में क्यों विख्यात थे? तो ये विजयनगर साम्राज्य के सामंत थे और बेंगलुरु शहर के संस्थापक थे। कौन, क्या नाम है? कैंपे गोरा।
एक सौ छब्बीस नंबर क्वेश्चन, भारत सरकार के द्वारा भारत मानक छह उत्सर्जन वाले वाहनों के लिए किस रंग का स्टिकर लगाना अनिवार्य है? ये स्टिकर क्या होगा? एक सेंटीमीटर लंबा, एक सेंटीमीटर चौड़ा होगा। तो गाड़ी की जो विंड सीट होगा उस पर लगाया जाएगा, तो ये कलर होगा ग्रीन। हाल ही में किस देश ने कोरोना वायरस के संदर्भ में श्वेत पत्र प्रस्तुत किया था? तो कौन? चीन। इसमें क्या बताया होगा कि चीन एकदम पाक साफ है, चीन ने कोरोना नहीं फैलाया। ऑनलाइन आयोजन से चर्चा में रहे ऑनलाइन नैमिषा 2020 क्या है? यह वर्चुअल कला प्रदर्शनी है और इसे किस संस्था के द्वारा आयोजित किया जाता है? तो नाम है राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय। राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय कहाँ है? नई दिल्ली में। एक सौ उनतीस, पेशावर से कराची रेलवे लाइन परियोजना से चर्चा में रहे पाकिस्तान चाइना इकोनॉमिक कॉरिडोर से किन दो स्थानों को आपस में जोड़ा जाएगा? तो यह पाकिस्तान के ग्वादर पोर्ट को चीन के शिनजियांग प्रांत से कनेक्टिविटी प्रदान करेगा, ताकि चीन को जो मलक्का पर जो चीन आश्रित है वह कम किया जा सके। 130 नंबर, वर्तमान आंकड़ों के अनुसार वित्त वर्ष 2019-20 में वास्तविक सकल प्रत्यक्ष कर संग्रह में कितने परसेंट की गिरावट हुई है? तो चार दशमलव दो परसेंट के। 131 नंबर, उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन यानी गर्मी की राजधानी, ऐसे राजधानी कौन है? तो देहरादून। लेकिन ग्रीष्मकालीन राजधानी किसको बनाया गया है? तो गैरसैंण। और यह कहाँ है? तो यह चमोली जिला में है। चर्चा में क्यों है कि हाल ही में वहाँ के राज्यपाल ने इसकी अनुमति दे दी है। 132 नंबर, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2019 जो आगामी संसद सत्र में पेश होगा उसे किसने तैयार किया है? तो नाम है के कस्तूरी रंगन समिति। यानी तैयार करने वाले कौन होंगे? के कस्तूरी रंगन। 133 नंबर क्वेश्चन, विश्व महासागर दिवस कब मनाया जाता है एवं वर्ष 2020 की थीम क्या थी? तो यह विश्व महासागर दिवस 8 जून को मनाया जाता है और इस वर्ष का थीम है इसका innovation for a sustainable ocean. 134 number में आते हैं, भारतीय एयरफोर्स के द्वारा विकसित air borne rescue pod for isolated transportation, मतलब नाम क्या है इसका? अर्पित, शॉर्ट रूप। तो ये क्या है? तो हाई एल्टीट्यूड यानी कि अधिक जो ऊंचाई, हाई एल्टीट्यूड मतलब हाइट, जो पहाड़ी इलाके हों अधिक ऊंचाई और दूरस्थ क्षेत्रों में जो कोरोना रोगी हैं और उनको कैसे लाया जाए, तो उसके लिए एक पॉड बनाया गया, क्या नाम है इसका? अर्पित। ऐसे तो इसका अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दाम साठ लाख रुपया, लेकिन भारत वालों ने इसको पचास से साठ हजार में ही बना दिया। 135 नंबर, सितंबर में भारत को सौंपने से चर्चा में रहे बीस ट्रिपल सेवन विमान क्या है? यह बोइंग का एक स्पेशल विमान है। जैसे डोनाल्ड ट्रंप भारत आए थे तो उनका जो जहाज है उसकी बड़ी चर्चा होती थी, उसी तरह भारत सरकार ने भी अपने लिए एक विशेष जहाज बनवाया है।
तो यह प्रधानमंत्री समेत वीवीआईपी लोगों के यात्रा हेतु बोइंग हेतु निर्मित एयर इंडिया का विशेष विमान है। 136 नंबर क्वेश्चन, कोविड 19 का हाल ही में सामुदायिक स्तर पर प्रसार कहाँ देखा गया है? तो यह दिल्ली में। एक सौ सैंतीस में क्या है? कोविड बीप क्या है, जिसका लॉन्च मंत्री जितेंद्र सिंह के द्वारा किया गया। तो यह कोविड 19 मरीजों के शारीरिक मापदंडों की निगरानी हेतु एक वायरलेस प्रणाली है। 138 नंबर क्वेश्चन, चीन से विवाद के कारण किस संस्था ने चीन के 3000 से ज्यादा उत्पादों को बहिष्कार करने का राष्ट्रव्यापी आंदोलन आरंभ किया? नाम इसका CAIT, मतलब confederation of all India traders. एक सौ उनचालीस में क्या है? 2020 का प्रतिष्ठित प्रतिष्ठित रिचर्ड डॉकिंस रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार किसे दिया जाता है? कहने के लिए यह पुरस्कार सम्मानित व्यक्ति को दिया जाता है, पढ़े लिखे कुछ कोई वैसे व्यक्ति जो किसी खास क्षेत्र में कुछ किए हों। इस बार किसे मिला है? तो जावेद अख्तर महोदय को। 140 संरक्षित स्थापत्य को पुनः खोलने से चर्चा में रहे भारतीय पुरातत्व संरक्षण विभाग की स्थापना कब हुई थी एवं इसके संस्थापक कौन थे? तो भारतीय पुरातत्व संरक्षण विभाग की स्थापना सर अलेक्जेंडर कनिंग के द्वारा हुआ, कनिंग ने किया था और कब? तो अठारह सौ इकसठ में। बचपन बचाओ आंदोलन नामक एनजीओ किस प्रतिष्ठित व्यक्ति से संबंधित? वही कैलाश सत्यार्थी, जिसके लिए इनको क्या मिला? तो नोबेल पुरस्कार मिला था। और कोविड नाइन्टीन के दौर में भी यह चिंतित हैं कि छोटे-छोटे बच्चों से जबरन काम करवाया जा रहा है। कोयला क्षेत्र में सुधारों से चर्चा में रहे मिनरल लॉज अमेंडमेंट एक्ट 2020 के तहत ऑटोमेटिक रूट द्वारा कोयला क्षेत्र में कितने प्रतिशत तक एफडीआई निवेश स्वीकृत है? तो अब 100% कर दिया गया है। 143 में क्या है? किस योजना के लिए रोटरी इंटरनेशनल और एनसीईआरटी ने कक्षा 1 से 12 तक ई कंटेंट उपलब्ध करवाने के लिए समझौता किया है? तो विद्यादान दो जीरो के लिए, यानी कि अब ई कंटेंट जो ऑनलाइन उपलब्ध कर दिया जाएगा, किसको? बच्चों को रहेगा। केंद्र सरकार ने किस अनुच्छेद के तहत राज्यों को वन धन संवर्धन योजना समेत वन उत्पादों वन उत्पादों के लिए एमएसपी यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस लागू करने के लिए योजनाएं बनाने हेतु निर्देश दिया है? यह आर्टिकल कहाँ है? तो आर्टिकल 275 आई में है। मतलब क्या होगा, जो वन के उत्पाद होते हैं माइनर प्रोडक्ट जो प्राय एस टी एस टी लोग बेचते हैं, तो उसका एकदम जैसे चावल गेहूं का रेट फिक्स किया जाता है, इसी तरह उसका भी रेट फिक्स कर दिया जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2020 पर आयुष मंत्रालय के साथ संयुक्त कार्यक्रम से चर्चा में रहे मोरारजी देसाई राष्ट्रीय योग संस्थान कहाँ है? तो यह नई दिल्ली में है।
तेल के कुएं में आग लगने से वन्य जीवन के प्रभावित होने की चर्चा से आशंका से चर्चा में डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क किस राज्य में है? तो यह असम में है। और किस नदी के तट पर है? तो यह ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर है। समाचार पत्रों में चर्चा में रहे हाइदू ग्यारह क्या है और सुर्खियों में क्यों था? तो हाइदू चीन निर्मित मानव रहित सबमर्सिबल है और यह सुर्खियों में क्यों है? क्योंकि यह इस बार विश्व के सबसे गहरे गर्त यानी मेरियाना ट्रंच कहाँ है? तो मेरियाना ट्रंच यह फिलीपींस के उत्तर और पूर्वी किनारे पर स्थित है। तो यह उसमें सबसे नीचे तक जाने का रिकॉर्ड कायम किया है। मेरियाना ट्रंच की का कितना गहरा है? तो यह लगभग ग्यारह किलोमीटर गहरा है। एशिया का नोबेल माने जाने वाले किस पुरस्कार को रद्द किया गया है? तो नाम है रेमन मैग्सेसे। यह पुरस्कार किसकी याद में दिया जाता है? तो यह फिलीपींस के तीसरे राष्ट्रपति, पहले नहीं, तीसरे राष्ट्रपति रेमन मैग्सेसे के सम्मान में दिया जाता है। जलवायु नियंत्रित सीमा चौकी की स्थापना एवं फिंगर फोर विवाद से चर्चा में रहा क्षेत्र भारत के किस क्षेत्र से संबंध रखता है? तो नाम है इसका पैंगोंग त्सो लेक और कहाँ है? तो यह लद्दाख में है। और हाल ही में दुखद घटना सामने आई है जिसमें कहा जा रहा है कि 20 भारतीय सैनिक और 43 चाइनीज सैनिक मारे गए हैं। एक सौ पचास नंबर एल एन टी निर्मित क्रायोस्टेट के स्थापित होने से चर्चा में रहे अंतर्राष्ट्रीय थर्मोन्यूक्लियर प्रायोगिक रिएक्टर में भारत समेत किन कितने सदस्य शामिल हैं? तो सात। और यह रिएक्टर कहाँ स्थापित है? यह फ्रांस में है। तो अगले बार हम लोग मिलेंगे तो इससे आगे जो जून की जो घटनाएं होंगी तो उसको हम लोग यहाँ पर लेकर आएंगे। तब तक आशा करते हैं कि यह प्रयास अच्छा लगे जरूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।